नमस्कार, केम छो हिंदुस्तानियों। Avani Hindustani के ऑफिशियल चैनल पर आप सबका स्वागत है। भारत माता की जय के साथ आज का वीडियो शुरू करेंगे। आजकल हीरो अपने देश में कौन बन रहे हैं? तालिबानी। मतलब दलाल मीडिया को पूरे दिन और कोई काम नहीं है इन लोगों की खबरें दिखाने के अलावा। और Taliban के खुद के मतलब ब्रांड एम्बेसडर्स जिसको बोल सकते हैं, वो नामर्द दो कौड़ी के लोग और उसमें बॉलीवुड के भांड भी इंक्लूडेड है। वो लोग रहते इसी देश में है, खाते भी मुफ्त की रोटियां यहीं की है। और हम जैसे सनातनी जो टैक्स भरते हैं, मैं इन्वर्टेड कॉमा में बोल रही हूँ कि हम लोग पंचर छाप तो है नहीं, इसलिए हम लोग टैक्स भरते हैं। हमारे टैक्स के पैसों पर जो पलते हैं, सब्सिडियाँ लेकर जो अपना घर चलाते हैं, ठीक है, वो लोग इन लोगों के ब्रांड एम्बेसडर बने हुए हैं। तो सबसे पहले मैं दलाल मीडिया को बोलना चाहती हूँ कि तुम्हारी बहनें या बीवियाँ तालिबानियों से ब्याहनी नहीं है तुम्हें, जो पूरे दिन जब भी टीवी ऑन करो तुम्हारी ये जो छिछोरी लड़कियाँ हैं उन लोगों के पीछे पड़ी रहती है, आइए देखिए खबर। मतलब ये धंधे तुम लोग बंद करो इस देश में उन लोगों को हीरो बनाने के, पहली बात। दूसरा के munnavar_rana इतना बड़ा घटिया चप्पल छाप इंसान है, पंचर छाप, कि मुझे समझ में नहीं आ रहा कि उसके स्टेटमेंट्स बार-बार क्यों दिखाए जा रहे हैं और उसके स्टेटमेंट दिखा भी कौन रहा है, जो सबसे बड़ी दलाल मीडिया चैनल है आज तक और एनडीटीवी, जिन लोगों के पास और कोई काम है ही नहीं, ऐसे घटिया लोगों को वो चुन चुन कर उनके, अ, मतलब बॉक्स में रखे हुए हैं। जब भी ऐसा कुछ होता है तो वो लोग इन लोगों को बॉक्स के बाहर निकलते हैं और ये लोग तो मतलब है ही आवारा कुत्ते जो भौंकने के लिए तैयार ही रहते हैं। तो munnavar_rana को हीरो बनाना मुझे कतई ठीक नहीं लग रहा है, क्योंकि है ही वो चप्पल छाप। लेकिन मैं तो उसको ये बोलती हूँ कि एक सच्चा मर्द उसे बोलते हैं munnavar_rana कि जो अपनी ज़बान पर कायम रहे। अगर तुम लोगों को इस देश में इतना ही डर लग रहा है, सुरक्षित महसूस नहीं कर रहे हो, तो इस देश को छोड़ के चले क्यों नहीं जाते? क्योंकि तुम्हें पता है कि तुम खुद दो कौड़ी के हो, तुम्हारी औकात क्या है ये तुम्हें भली भांति पता है। और तुम्हें ये भी पता है कि हिंदुस्तान के अलावा तुम जैसे दो कौड़ी के भिखमंगों को और कोई लेगा नहीं। इस वजह से तुम भौंकने के बावजूद भी ये देश छोड़कर जा नहीं रहे हो। तो ये munnavar_rana को जवाब था। दूसरी एक बॉलीवुड की फ्लॉप एक्ट्रेस है उंगली बाई के नाम से, पता नहीं आजकल जानी जाती है, ट्विटर पर भी ट्रेंड हो रही है। तो मैं सबसे पहले उसको बता दूं, वीरे दी वेडिंग नाम का कोई मूवी था जिसके बाद ये बहुत फेमस हुई थी उंगली बाई के नाम से। तो मैं स्वरा भास्कर को बताना चाहती हूँ कि स्वरा, जो भौंकने की आज़ादी तुम्हें इस देश में है ना, वो अफगानिस्तान में अगर तुम जाओगी ना तो वहाँ की औरतों को पूछना कि वहाँ वो किस हालत में है।
बराबर? और बहुत सारी ऐसी विधर्मी लड़कियाँ हैं जो ये बोल रही है कि हिंदू धर्म सबसे ज़्यादा शांतिपूर्ण और औरत को पूरी आज़ादी देकर उसकी ज़िंदगी जीने देता है। तो सबसे पहले तुम अपना जो स्टेटमेंट जो तुमने दिया है ना, उसको तुम चेंज करो। दूसरा कि जैसे मैंने आगे भी बोला, तुम लोगों को अगर इस देश में इतनी तकलीफ़ है तो तुम्हें सच में दूसरे देश में जाना चाहिए, ठीक है? शायद तुम वहाँ जाकर सेट भी हो सकती हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है, क्योंकि वहाँ अच्छे घर की औरतों को अभी वो लोग सेक्स स्लेव मतलब यहाँ की हिंदुस्तानी ओरिजिनल भाषा में जिसको बोला जाता है वैश्या की कैटेगरी में, वो लोग अभी औरतों को इस्तेमाल करते हैं। तो अगर तुम्हें वही कल्चर अच्छा लगता है आई थिंक लगता ही होगा शायद, है ना? रोल भी तुम्हारे शायद उसी से मिलते जुलते हैं I don't know तुम्हारी चॉइस तो पता नहीं, शायद घटिया ही है। तो अगर तुम जाना चाहो तो तुम वहाँ जा सकती हो, वो काम भी कर सकती हो, शायद हो सकता है कि तालिबानी तुम्हें वहाँ की हीरोइन भी बना दे। तुम यहाँ तो चली नहीं, लेकिन हो सकता है कि वहाँ चल जाओ। तो ये ऐसे घटिया स्टेटमेंट सिर्फ़ पब्लिसिटी स्टंट करने के लिए देना है अगर तो तुम वहाँ जाकर दे सकती हो, ठीक है? तीसरा है अपना समाजवादी पार्टी मतलब वो तो है ही <laughs> मतलब टोटी चोर की पार्टी मतलब ये ये भिखारियों का और कोई काम नहीं है, क्योंकि इन लोगों को टके के भाव कोई पूछता नहीं है। तो इन लोगों का अभी एक काम रह गया है कि कुछ भी कुत्तागिरी करो, भौंको, ताकि मीडिया वाले हमें कवर करें। उनके आका से लेकर सभी अभी इसी में लगे पड़े हैं। तो सपा का जो सांसद ऐसा बोलता है, जिसको मतलब जब योगी जी ने मतलब तेल लगा के बाँस तैयार किया ना, तब उसने ऐसा बोला कि मेरी जबान फिसल गई थी। मतलब ये खौफ अच्छा है, ठीक है ना? गली के कुत्ते जब आवारा हो जाए ना तो उसको पिछवाड़े पर जो मतलब मारना चाहिए ना डंडा, वो सही में योगी जी को बहुत अच्छे से आता है तुम जैसे कुत्तों के लिए, ठीक है? तो अपनी ज़बान संभाल कर स्टेटमेंट दिया करो। ये देश में अगर इतनी तकलीफ़ है, मैं अगेन बोल रही हूँ, अपना नया बाप ढूंढ लो, सरहद के उस पार और निकल लो भाई यहाँ से, ठीक है? मैं हम भी देखना चाहेंगे तुमको कितने टाइम तक वहाँ पर रखते हैं। तो तुम्हारी औकात चप्पल में है तो पंचर छापों की हेल्प और उनके बारे में अच्छा बोलना, उनको हीरो बनाना और खुद पंचर छाप हो ऐसा दिखाना बंद करो। इस देश में जितनी आज़ादी और सहूलियत मिल रही है, वो औकात में रहकर लो, शांति से जियो। और अगर इस देश में कुछ भी आड़ी टेढ़ी हरकतें कर कर अगर पब्लिसिटी स्टंट की है ना तो ये पहले वाला हिंदुस्तान नहीं है। सच में बोल रही हूँ, छील के ना बाँस अभी तैयारी है तुम लोगों के लिए। तो तुम लोग ढंग से रहो, इस देश में अगर रहना है तो देश के होकर रहो। देश विरोधी गतिविधियों में अगर तुमको हीरो बनना है तो इस देश में तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं है। मतलब मुझे कभी कभी लगता है कि इन लोगों के माँ बाप को शायद शर्म आती होगी कि क्या औलाद पैदा करी है। मतलब जिसकी ज़रूरत ही नहीं थी, वो मतलब ये ब्रीड वो तैयार होकर इन लोगों की निकली है।
इस देश में रहकर जो भी लोग Taliban को support कर रहे हैं, जो इनके बारे में स्टेटमेंट देकर उनको हीरो बना रहे हैं, वो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि उनका बाप शायद वहाँ है, जिसकी वजह से इन लोगों को इतनी उनके लिए सहानुभूति है। तो अपने अपने बाप को ढूंढ लो वहाँ जाकर और निकल लो इस देश से, क्योंकि ये देश में वही चलेगा जो देश को अच्छे तरीके से उसका नाम आगे लाने के लिए मदद करेगा, इस देश के विकास में सहयोगी बनेगा, औकात में रहकर टैक्स पे करेगा, मेहनत की खाएगा, सब्सिडियों की भीख पर नहीं पलेगा लोगों की, ठीक है, और 10-12 सुअर पैदा कर कर इस देश में बस्ती बढ़ाने के काम जो ना करे, ठीक है, उन लोगों की इस देश में मुझे लगता है सख्त ज़रूरत है। और मैं मोदी जी को बोलना चाहती हूँ कि आप सच है, लेकिन ये सबका विश्वास वाली जो आप बोल रहे हो ना, वो इस देश में कभी पॉसिबल नहीं होगा, क्योंकि कुछ एक प्रजाति इतनी मुफ्तखोर है जो हराम की खाएगी, लेकिन है ना बाजू के देश की तारीफें करने में उन लोगों को बहुत मज़ा आता है। तो ऐसे लोगों का इलाज आप करें। इन लोगों के लिए मैं चाहती हूँ कि योगी जी को है ना स्पेशल एक सेल बनाना चाहिए, जहाँ ये ये जो सपा का जो सांसद जो बूढ़ा आ गया ना औकात में कि मेरी ज़बान फिसल गई थी, वो बहुत अच्छे से योगी जी ये काम कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि हर एक हिंदुस्तानी में योगी जी जैसा पावर होना चाहिए, बोलने का दम होना चाहिए, और हिंदुत्व के लिए वो आग होनी चाहिए कि तुम्हारे सामने कोई किसी की तारीफ करने से पहले या पाकिस्तान जिंदाबाद बोलने की हिम्मत ना करे, ये तुम लोगों में वो आग जलनी चाहिए। और ये तभी होगा जब हर एक हिंदू में सनातन धर्म की आग जलेगी, ठीक है। तो अपने धर्म के संस्कार अपने बच्चों को दो, उनमें वो जुनून लाओ कि अपने धर्म के लिए वो लोग लड़ना सीखे, ना कि पबजी खेलने के लिए कोने में बैठे रहे। अपने अगली पीढ़ी को इतनी सक्षम बनाओ कि आपकी बहू बेटियों पर कोई आंख उठाकर देख ना सके। इसी के साथ भारत माता की जय। और आपको अगर मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो ये मेरी ऑफिशियल चैनल है Avani Hindustani, आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। भारत माता की जय, वंदे मातरम।